Hello everybody, welcome to Magnet Brains. मैं हूं अनीशा, आपकी अपनी इंग्लिश एजुकेटर। कैसे हैं आप सब लोग? I hope everybody is doing well. मैं भी बहुत बढ़िया हूँ, मस्त हूँ। तो इतनी अच्छी बात से स्टार्ट करते हैं आज का हमारा वीडियो लेक्चर। और आज हम क्या स्टार्ट करने वाले हैं? आज हम स्टार्ट करने वाले हैं हमारी Hornbill बुक का new chapter which is the ailing planet, the green movement's role by Nani Palkhivala. So so, ये जो आपका चैप्टर है ये बेसिकली कोई स्टोरी नहीं है, कोई कहानी नहीं है, ये एक आर्टिकल लिखा गया है बाय मिस्टर नानी पालकीवाला। और कब लिखा है उन्होंने ये आर्टिकल? 1994 में लिखा है। इस पूरे आर्टिकल में नानी यानी कि मिस्टर नानी पालकीवाला ये बताते हैं कि जो हमारी अर्थ है उसकी हालत बहुत एलिंग है। एलिंग है का मतलब क्या होता है कि बहुत उसकी जो हेल्थ है वो ख़राब है। अब उसकी हेल्थ ख़राब क्यों है, क्यों उसकी हालत इतनी ख़राब है कि 1994 में नानी पालकीवाला ने बोल दिया था कि ग्रीन मूवमेंट का रोल उन्होंने इंट्रोड्यूस कर दिया था और ये बताया था कि हमारी अर्थ की हालत अब बहुत ख़राब हो रही है। ये चैप्टर का ओवरव्यू देने से पहले हम सबसे पहले मिस्टर नानी पालकीवाला के बारे में पढ़ते हैं कि वो कौन थे, एंड उसके बाद हम चैप्टर का इंट्रोडक्शन स्टार्ट करेंगे। Nani Ardeshir Palkhivala, he was born on 16 January 1920 and he died on 11 December 2002. He was an Indian jurist and liberal economist. वो इंडियन जूरिस्ट थे, यानी कि जूरिस्ट का मतलब होता है जो लॉ के बारे में बहुत ज़्यादा जानते हैं और लॉ, इकोनॉमिक्स इन सबसे रिलेटेड काफ़ी ज़्यादा लिखते हैं। तो इन्होंने ही ये 1994 का आर्टिकल लिखा था एलिंग प्लैनेट के ऊपर। और ये कौन से प्लैनेट की बात हो रही है? ऑब्वियसली हमारे प्लैनेट अर्थ की बात हो रही है यहाँ पे। अब चैप्टर में क्या है? चैप्टर में मिस्टर नानी पालकीवाला ये बताते हैं कि जो हमारी अर्थ है उसकी हालत जो है, उसकी जो कंडीशन है बहुत एलिंग है, यानी उसकी हेल्थ ख़राब हो रही है। हम ह्यूमन बींग्स में ह्यूमन बींग्स ने बहुत बुरी तरीके से एक्सप्लॉइट कर लिया है हमारी अर्थ को। और एक्सप्लॉइट करने का मतलब है कि जितने भी इसके रिसोर्सेज हैं, जो भी हमारे नेचुरल रिसोर्सेज हैं जो हमें अर्थ से मिलते हैं, उसका ओवर यूज़ कर लिया है, इतना ज़्यादा यूज़ कर लिया है कि अब वो ख़त्म होने पर आ चुके हैं। तो नानी पालकीवाला एक कॉन्सेप्ट पे बहुत ज़्यादा फोकस करते हैं, वो है सस्टेनेबल डेवलपमेंट। सस्टेनेबल डेवलपमेंट एक कॉन्सेप्ट कॉन्सेप्ट है जो 1987 में स्टार्ट हुआ था और इसमें कहा गया था to meet the needs of present generation without compromising the needs of future generation. मतलब हमारे जो फ्यूचर प्रेजेंट जनरेशन की, जो अभी की यानी 1994 की जो प्रेजेंट जनरेशन थी, उसकी नीड्स, उसकी ज़रूरतें पूरी करने का मतलब ये नहीं है कि आप आने वाली पीढ़ी, आने वाली फ्यूचर जनरेशन की नीड्स को कॉम्प्रोमाइज़ करोगे, यानी उनके लिए कुछ बचेगा ही नहीं।
तो नानी कहते हैं कि हमें नीड्स पे फोकस करनी चाहिए, ना कि वांट्स पे। जितनी चीज़ की हमें नीड है यानी ज़रूरत है सिर्फ उतनी ही यूज़ करनी चाहिए, ना कि वांट। वांट क्या है, यानी कि हमें जो चाहिए, हमें तो हर कुछ चाहिए, ये भी दे दो, वो भी दे दो, सब दे दो। लेकिन अगर हम वांट्स पे फोकस करेंगे तो हमें, हम ये भूल जाएंगे कि हमारे आने वाली जनरेशन के लिए भी कुछ चीज़ों की ज़रूरत है, तो वो लोग कैसे अपनी ज़रूरतों को, अपनी नीड्स को पूरा करेंगे। तो मिस्टर नानी पालकीवाला कहते हैं that we should focus on needs rather than on wants. तो सस्टेनेबल डेवलपमेंट पे उन्होंने बहुत ज़्यादा फोकस किया है और ये कहा है कि हमारी बायोलॉजिकल में चार इंपॉर्टेंट फैक्टर्स हैं। वो क्या चीज़ें हैं, वो क्या फैक्टर्स हैं? पहली है फॉरेस्ट, दूसरी है क्रॉपलैंड्स, तीसरी है आपके, अ, अ, फिशरीज एंड फोर्थ है ग्रासलैंड्स। तो जो फिशरीज़ है यानी जो पूरा फि-, जो फिशेज़ हैं उसके लिए नानी पालकीवाला कहते हैं कि जो, अ, ये आजकल की जो दुनिया है ये बहुत ज़्यादा प्रोटीन कॉन्शियस हो गई है, यानी सबको प्रोटीन खाना है, सबको हेल्दी खाना है। तो लोग क्या कर रहे हैं, ज़्यादा से ज़्यादा फ़िश कंज्यूम कर रहे हैं, जिस वजह से फिशेज़ की जो स्पीशीज़ हैं वो एक्सटिंक्शन पे आ गई हैं और उनका नंबर जो है वो कम हो गया है। फॉरेस्ट, फॉरेस्ट को लोग क्या कर रहे हैं, डिफॉरेस्टेशन कर रहे हैं, डिफॉरेस्टेशन कर रहे हैं, यानी पेड़ काटते जा रहे हैं और बड़े-बड़े बिल्डिंग्स, अपना बड़ा-बड़ा बिजनेस सब स्टार्ट कर रहे हैं और अपने बड़े-बड़े प्रोजेक्ट स्टार्ट कर रहे हैं बहुत सारा फॉरेस्ट क्लियर करके। अभी उस दिन की बात है, मेरी एक फ्रेंड थी, वो कह रही थी कि, अ, मैम मैं तो गई थी मसूरी घूमने, वो बहुत अच्छी जगह थी, कितनी अच्छी प्लेस थी, वहाँ पे इतना अच्छा वेजि-, वेजिटेशन है, पेड़ पौधे हैं, सब है। तो मैंने अपने दिल में सोचा, अपने, मैंने अपने मन में सोचा कि ये कितनी अजीब बात है कि हम जहाँ रह रहे हैं एट प्रेजेंट, जिन सिटीज़ में रह रहे हैं, वहाँ पे हम लोग पूरे फॉरेस्ट क्लियर करते जा रहे हैं और फिर जब दूसरी जगह जाते हैं तो वहीं पे ये सेम पेड़ पौधे देख के कहते हैं कि वो जगह कितनी अच्छी थी, ये जगह भी तो अच्छी थी, लेकिन इसको किसने क्लियर किया, यहाँ की ब्यूटी किसने ख़त्म करी, हम ह्यूमंस ने ही ख़त्म करी। तो मिस्टर नानी पालकीवाला कहते हैं कि हमने इतना ज़्यादा हमारे फॉरेस्ट, क्रॉप लैंड्स, यानी वो लैंड्स जिस पे क्रॉप्स उगते हैं, यानी जिस पे खेती होती है, उन लैंड्स को भी ख़राब कर दिया, उनको बैरन लैंड्स में कन्वर्ट कर दिया, यानी कि बंजर ज़मीन में कन्वर्ट कर दिया है ये डिफॉरेस्टेशन की प्रैक्टिस करते हुए। ग्रासलैंड्स अगेन वही लैंड्स होते हैं जहाँ जो पूरे ग्रास, जो पूरी घास से ढके हुए होते हैं, तो उन्हीं को हम ग्रासलैंड्स कहते हैं। तो ये चार इंपॉर्टेंट फैक्टर्स क्यों हैं हमारे पूरे बायोलॉजिकल सिस्टम के, हमारे एनवायरनमेंट के, क्योंकि जितनी भी इंडस्ट्रीज़ हैं उनको जो रॉ मटेरियल चाहिए अपना प्रोडक्ट बनाने के लिए, मैन्युफैक्चरिंग करने के लिए, वो इन चारों बायोलॉजिकल फैक्टर्स से ही हमें उन्हें मिलता है। तो वो कह रहे हैं कि जो इंडस्ट्रीज़ है उस-, उनको बहुत ज़्यादा ध्यान देना चाहिए कि जितनी चीज़ की ज़रूरत है उसी को इस्तेमाल करें, ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ों को इस्तेमाल ना करें। फिर एक नेक्स्ट कॉन्सेप्ट है जो मिस्टर, अ, नानी पालकीवाला ने, अ, यहाँ पे इंट्रोड्यूस किया है, वो है ग्रीन मूवमेंट। ग्रीन मूवमेंट के बारे में यहाँ बताया गया। ग्रीन मूवमेंट वो कॉन्सेप्ट है जो न्यूजीलैंड में स्टार्ट किया था 1972 में।
ये जो मूवमेंट है ये क्या बताता है, ये बताता है, ये इनिशिएट करता है और इनकरेज करता है इन्वायरमेंटल फ्रेंडली प्रैक्टिसेस को। ये कहता है कि ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ लगाओ, पर्यावरण को हेल्दी रखो, इन्वायरमेंट को अच्छा रखो, साफ़ सुथरा रखो। और हम इंसान इंसानों की ये रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि हम हमारी अर्थ को साफ़ रखें। क्यों? क्योंकि हम ये मान के चलें कि हम इस धरती पर एक किराएदार की तरह हैं। हमें कुछ दिन यहाँ, जितना टाइम हम इस अर्थ पर एग्जिस्ट कर रहे हैं, हमें यहाँ के रिसोर्सेज को जितनी ज़रूरत है उतना ही यूज़ करना है और हमारी आने वाली पीढ़ी के लिए वापस से इस पूरी अर्थ को रिपेयर करके अच्छे से रख के उनके लिए छोड़ के जाना है ताकि वो एक साफ़ सुथरे और एक अच्छे एनवायरनमेंट में रहें। और ये ना सोचे कि हमारे जो पूर्वज थे, हमारे जो एंसेस्टर्स थे, उन्होंने अर्थ को बर्बाद करके फिर हमारे हाथ में दिया है। तो इस चीज़ पे बहुत फोकस करते हैं। ऑल्सो मिस्टर नानी पालकीवाला कहते हैं जो पॉपुलेशन है वो बहुत ज़्यादा बढ़ रही है। 1994 में इतनी पॉपुलेशन बढ़ चुकी थी, तो वो कहते हैं कि पॉपुलेशन इतनी बढ़ चुकी है जिसकी वजह से रिसोर्सेज की खपत ज़्यादा हो रही है। जो इलिटरेट लोग हैं जिनको फैमिली प्लानिंग के बारे में इतनी अवेयरनेस नहीं है, वो क्या करते हैं, वो बेबीज़ पैदा करते जाते हैं और उससे क्या होता है, उन्हें लगता है कि जितने बच्चे फैमिली में होंगे उतने ज़्यादा कमाने वाले हैंड्स हमारी फैमिली में होंगे। लेकिन वो ये भूल जाते हैं कि पावर्टी भी एक बहुत बड़ा इशू है हमारे आ, हमारी सोसाइटी का। जो गरीब हैं अगर वो बहुत ज़्यादा बच्चे पैदा करेंगे तो उससे ये तो नहीं होगा कि भाई उनका डेवलपमेंट होगा, वो उनको खिला ही नहीं पाएंगे तो उनका डेवलपमेंट कैसे करेंगे, वो इलिटरेट बच्चे रह जाएंगे और उनके पास कुछ भी आगे कमाने के लिए नहीं रहेगा। और रिसोर्सेज की खपत तो हो ही रही है क्योंकि जितने पॉपुलेशन बढ़ेगी उतना कंजम्पशन भी तो बढ़ रहा है, उतनी खपत भी तो बढ़ रही है हमारे रिसोर्सेज की। तो नानी पालकीवाला कहते हैं कि अब बिल्कुल सही टाइम आ गया है जहाँ पे लोगों में अवेयरनेस क्रिएट करना बहुत ज़रूरी है regarding family planning and population control पर। और वो कहते हैं कि हम लोग, हम जो दुनिया वाले हैं, हम जो ह्यूमन बींग्स हैं, ये इस अर्थ पे अकेले नहीं रह रहे हैं, हम लोग 1.4 बिलियन अदर स्पीशीज़ के साथ रह रहे हैं। स्पीशीज़ यानी हर जीव जंतु के अलग अलग प्रजातियों के साथ रह रहे हैं। तो ये हमारी सोल रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि हम उनके साथ ये शेयर करें, ना कि उनकी भी जो एनवायरनमेंट, उनकी जो हैबिटेट है उनको डिस्टर्ब करते चले। फॉर एग्जांपल फिशेस खाते जा रहे हैं तो हम पानी को डिस्टर्ब कर रहे हैं, पानी को पल्यूट कर रहे हैं, तो हम उनके हैबिटेट को डिस्टर्ब कर रहे हैं। तो हमें इस तरीके से सेल्फिश नहीं बनना है, हमें शेयर करना है इन सब स्पीशीज़ के साथ अपने अपनी प्लैनेट अर्थ को, और इसे अपनी फ्यूचर जनरेशन के लिए एलिंग कंडीशन में, यानी कि एक अनहेल्दी कंडीशन में नहीं छोड़ना है, बल्कि एक बहुत अच्छी साफ सुथरी हेल्दी कंडीशन में छोड़ना है। सो, देखते हैं अब इस इंट्रोडक्शन ऑफ चैप्टर में क्या है, एंड एक वर्ड टू वर्ड Explanation हम करेंगे इस introduction of introduction of chapter के बाद। This chapter focuses on the factors that are responsible for the declining health of the earth. इस चैप्टर में क्या बताए गए हैं, वो फैक्टर्स बताए गए हैं जो कि डिक्लाइन कर रही है, यानी कि घटा रही है अर्थ की हेल्थ को, यानी वो सारी चीज़ें जो हमारी धरती की कंडीशन को ख़राब कर रही है और उसे एक अनहेल्दी प्लैनेट बना रही है।
The chapter was originally an article written by Nani Palkhivala which was published in the newspaper The Indian Express on November 23, 1994. तो ये जो चैप्टर है ये एक आर्टिकल है जो कि इन द इंडियन एक्सप्रेस नाम के न्यूज़पेपर में 23 नवंबर 1994 को पब्लिश किया गया था। The writer discusses the green movement, how a zoo in Zambia declared human beings as world's most dangerous animals. इसमें मिस्टर नानी पालकीवाला एक जू के बारे में भी मेंशन करते हैं जो कि है आपका जाम्बिया नाम की एक प्लेस में। जब उस आप जू में जाते हो तो वहाँ पे एक बड़ा सा बोर्ड लगा हुआ है वर्ल्ड्स मोस्ट डेंजरस एनिमल, और वो बोर्ड के नीचे केज है, यानी कि एक पिंजरा है जिसके अंदर एक मिरर रखा हुआ है। अंदर कोई जानवर नहीं है, अंदर कोई एनिमल नहीं बंद बंद करके रखा है, बल्कि एक मिरर है। और जब आप जाते हो देखते हो तो आपको किसकी रिफ्लेक्शन दिखती है, वहाँ पर खुद की रिफ्लेक्शन दिखती है। तो जू के जो लोग हैं वो ये कहते हैं कि इस दुनिया का सबसे खतरनाक जानवर जानवर या नहीं है, यानी एनिमल नहीं है, हम इंसान हैं, हम ह्यूमन बींग्स हैं, क्योंकि हम इनसे भी ज़्यादा ख़राब हैं, इनसे भी ज़्यादा डेंजरस हैं, एनिमल से भी ज़्यादा। क्यों? क्योंकि हमने इस अर्थ की हालत बहुत ज़्यादा ख़राब कर दी है। एक एनिमल आपको ज़बरदस्ती परेशान नहीं करेगा, लेकिन जो इंसान होता है वो ज़बरदस्ती एनिमल को परेशान करते हैं, उनकी लिविंग हैबिटेट्स को डिस्टर्ब करते हैं, फॉरेस्ट क्लियर करते हैं। क्योंकि फॉरेस्ट में क्या होता है, बहुत सारे एनिमल्स रहते हैं, जंगली जानवर रहते हैं, बहुत सारी स्पीशीज़ रहती हैं। तो हम क्या कर रहे हैं, फॉरेस्ट क्लियर करके उनका घर को तबाह कर रहे हैं। तो सबसे डेंजरस एनिमल कौन हुआ? वो बीइंग एनिमल सबसे डेंजरस नहीं है, हम बीइंग ह्यूमन बींग्स सबसे डेंजरस एनिमल्स कहलाए। तो जू में ये सब लिखा गया है। The writer also focuses on overpopulation, deforestation and what should be our responsibility towards the environment. तो राइटर यहाँ पे ओवर पॉपुलेशन की आ, समस्या पे बहुत ज़्यादा फोकस कर रहे हैं, डिफॉरेस्टेशन यानी कि पेड़ काटते जा रहे हैं उस पर हम बहुत, वो बहुत ज़्यादा फोकस कर रहे हैं, और हमारी एज अ ह्यूमन बीइंग क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि हम धरती की कंडीशन को सही रखें और इन्वायरमेंट के लिए, पर्यावरण के लिए हमारी क्या रोल्स हैं, क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं, उन सब चीज़ों पर इस चैप्टर में फोकस किया गया है। स्टार्ट करते हैं हमारे लेसन के Explanation से। One cannot recall any movement in the world history which has gripped the imagination of the entire human race so completely and so rapidly as the Green Movement, which started nearly 25 years ago. तो चैप्टर की जो स्टार्टिंग है, जो मिस्टर नानी पालकीवाला है वो किससे कर रहे हैं, ग्रीन मूवमेंट नाम के कॉन्सेप्ट से इंट्रोड्यूस करके कर रहे हैं। तो बता रहे हैं कि ग्रीन मूवमेंट आज से 25 इयर्स पहले इंट्रोड्यूस हुआ था, यानी कि 1994 में ये लिखा गया था ये आर्टिकल। तो उन्होंने बोला कि 1994 से 25 साल पहले ये ग्रीन मूवमेंट नाम का इंट्रोड्यूस हुआ था कॉन्सेप्ट, और कब हुआ था, 1972 में, और कहाँ पे हुआ था ये, न्यूजीलैंड में।
In 1972 the world's first nation wide green party was found. तो नेशन वाइड ग्रीन पार्टी करके न्यूजीलैंड में बनाई गई थी 1972 में। Since then the movement has not looked back. तो तब से लेके यानी 1972 से लेके आज तक, आज यानी आज नहीं 1994 की बात हो रही है, तब तक इस मूवमेंट ने पीछे मुड़ के नहीं देखा, यानी कि लोगों ने बहुत ज़्यादा इनिशिएटिव लिया है ग्रीन मूवमेंट में और पर्यावरण को बचाने के लिए, हरियाली को और इंक्रीज़ करने के लिए पेड़ पौधे लगाने में बहुत फोकस किया है। तो तब से लोगों ने पीछे नहीं देखा, इसमें हमेशा आगे ही आगे आए हैं और इनिशिएट किया और लोग ऐड होते गए हैं। और वो ये भी बता रहे हैं, ग्रिप्ट का मतलब क्या होता है? ग्रिप्ट मतलब क्लच करना या किसी चीज़ को पकड़ के रखना। तो ये बोल रहे हैं कि पूरी ह्यूमन रेस यानी पूरी जो पूरे जितने लोग थे उन लोगों ने रैपिडली इस ग्रीन मूवमेंट में को होल्ड करके रखा है और इस ग्रीन मूवमेंट को क्लच करके रखा है, यानी कि पकड़ के रखा है, पीछे नहीं देख रहे कि चलो छोड़ें या इस, इस कॉन्सेप्ट पे ध्यान नहीं दे, नहीं, उन्होंने इसको पकड़ के रखा है और आज तक इसको पकड़ के लाते आ रहे हैं और ग्रीन मूवमेंट पे बहुत ज़्यादा फोकस कर रहे हैं। We have shifted, one hopes, irrevocably from the mechanist's view to a holistic and ecological view of the world. It is a shift in the human perceptions as revolutionary as that introduced by Copernicus, who taught mankind in the 16th century that the earth and the other planets revolved around the sun. तो सबसे पहले हम मीनिंग्स देख लेते हैं। इररिवोकेबली मतलब in a way that can not be changed और रिवर्स्ड। तो इररिवोकेबली का मतलब होता है वो चीज़ें जो रिवर्स नहीं करी जा सकती, यानी जो आगे बढ़ गई तो बढ़ गई, उसको दोबारा पीछे उस पोजीशन पे नहीं ला सकते। होलिस्टिक एंड इकोलॉजिकल व्यू को मैं डिटेल में आपको समझाऊंगी, फिर भी एक बार यहाँ रीड कर लेते हैं। It means a view for the preservation of the environment. It also refers to the understanding of importance of Earth's resources for the use of future generations. तो यहाँ पे नानी पालकी वाला कहते हैं कि हम ह्यूमन बींग्स जो हैं वो शिफ्ट हो गए हैं। कहाँ से शिफ्ट हुए हैं? मैकेनिस्टिक व्यू से एक होलिस्टिक व्यू, यानी कि हम ह्यूमन बींग्स का जो व्यू है, जो थॉट्स हैं, वो पहले मैकेनिस्ट व्यू था, यानी कि पहले हम अर्थ को क्या समझते थे? एक मशीन समझते थे और उसको एक मशीन की तरह सामान उसके यूज़ करे जा रहे हैं, रिसोर्सेज यूज़ करे जा रहे हैं, करे जा रहे हैं, करे जा रहे हैं और उसकी रिपेयर नहीं कर रहे हैं। एक मशीन को भी जब हम इस्तेमाल करते हैं तो उसकी टाइमली रिपेयरिंग की और सर्विसिंग की ज़रूरत पड़ती है, लेकिन हमने तो उस मशीन की तरह अर्थ को देखा कि उसकी कोई रिपेयरिंग नहीं हो रही, बस हम उसके रिसोर्सेज कंटिन्यूसली ओवर यूज़ करे जा रहे हैं। तो यहाँ पर मिस्टर नानी पालकी वाला कहते हैं कि अब ये जो हमारा जो ह्यूमन बींग्स के जो व्यूज़ हैं, जो थॉट्स हैं, वो शिफ्ट हुए हैं एक मैकेनिस्ट व्यू से एक होलिस्टिक व्यू पर। होलिस्टिक व्यू का मतलब ये होता है कि ये जो एक पूरी अर्थ है, ये जो एक पूरा प्लैनेट अर्थ है, इसको हर डायरेक्शन से देखना, यानी हर एस्पेक्ट से देखना। ऐसा नहीं है कि अर्थ के किसी एक कंपोनेंट को हमने पकड़ लिया और इसी को ठीक करने में, इसी को रिपेयर करने में चले हुए हैं। नहीं, वो कह रहे हैं कि अब अर्थ को होलिस्टिक व्यू दे रहे हैं, यानी कि हर डायरेक्शन से ओवरऑल पूरे हर एस्पेक्ट से उसको देख रहे हैं और स्टडी कर रहे हैं कि कहाँ कहाँ उसकी क्या नीड है, वो हम उसकी पूरी कर रहे हैं। और इसको एक लिविंग बीइंग की तरह, एक मशीन नहीं, अब इसको एक लिविंग बीइंग की तरह हम ट्रीट करें कि एक इंसान की जो भी ज़रूरतें होती हैं, टाइम टू टाइम रिपेयरिंग होती है, time to time full body checkup होता है जैसे इंसानों का, वैसे इसको टाइम टू टाइम जो भी अर्थ की नीड्स है उसको पूरा किया जा रहा है। तो मिस्टर नानी पालकी वाला कह रहे हैं कि हम लोग शिफ्ट हो गए हैं अब, यानी एक मैकेनिस्ट व्यू से एक होलिस्टिक व्यू पे अच्छे पे शिफ्ट हुए हैं और अब वो होप कर रहे हैं, वो उम्मीद कर रहे हैं कि ये जो शिफ्ट है ये इररिवोकेबल है, यानी कि अब ये वापस नहीं आएगा, यानी कि अब हम जिस होलिस्टिक व्यू, जिस अच्छे व्यू पर हैं, अब दोबारा मुड़ के नहीं देखेंगे और दोबारा अर्थ को एक मशीन की तरह ट्रीट नहीं करेंगे। और ये जो है, ये जो चेंज हुआ है, ये जो शिफ्ट हुआ है, ये रेवोल्यूशनरी है, यानी एक कम्प्लीटली चेंज आया है लोगों के व्यूज़ में, लोगों के पर्सपेक्टिव में। As that introduced by Copernicus. अब सिक्सटीन सेंचुरी में एक कॉपरनिकस करके पर्सन थे, उन्होंने बताया था कि जो सन है उसके आसपास सारे प्लैनेट्स रिवॉल्व करते हैं, जैसे कि हमने सोलर सिस्टम में पढ़ा है साइंस में, उन्होंने ही ये चीज़ बताई थी। वरना पहले लोग कुछ और सोचते थे कि शायद प्लैनेट है उसके आसपास सन घूमता है, लोगों के कुछ गलत परसेप्शन थे। लेकिन सिक्सटीन सेंचुरी में कॉपरनिकस नाम के पर्सन ने ये चीज़ इंट्रोड्यूस करी थी, बताया था कि सन है और उसके बाद सारे जो प्लैनेट्स हैं एक ऑर्बिट में, एक रास्ते में, एक पाथ में उसके अराउंड रिवॉल्व करते हैं। तभी लोगों में चेंज आया, तभी लोगों में समझ आई। तो उसी, उसी चीज़ को कंपेयर किया यहाँ पे मिस्टर नानी ने, किसको, किस, जो, जो, जो ये जो व्यू चेंज हुआ है मैकेनिस्ट व्यू से जो होलिस्टिक व्यू है, इसको कंपेयर किया है कि इसी तरीके से अब इस, इस चेंज के बाद लोगों के व्यूज़ में भी चेंज आए हैं। For the first time in human history, there is a growing worldwide consciousness that the earth itself is living organism and enormous being of which we are parts. तो इनॉर्मस मतलब लार्ज, कोई बहुत बड़ी चीज़। तो यहाँ पे पहली बार ह्यूमन हिस्ट्री में, यानी 1994 की बात हो रही है कि लोगों में एक चेंज आया है, एक बदलाव आया है। और बदलाव ये है कि लोग ये समझने लगे कि earth itself is a living organism, उसको एक मशीन की तरह ट्रीट नहीं कर रहे हैं, एक इंसान की तरह ट्रीट कर रहे हैं और उसे हर वो नीड्स को उसकी पूरी कर रहे हैं जो एक इंसान की होती है। और वो ये भी बता रहे हैं कि we are the enormous being of which we are the parts, यानी कि अर्थ एक बहुत इनॉर्मस बीइंग है, एक बहुत बड़ा ह्यूज इंसान है जिसके छोटे छोटे पार्ट्स हम सब ह्यूमन बीइंग्स हैं।
It has its own metabolic needs and vital processes which need to be respected and preserved. Metabolic needs यानी कि needs of a living organism that enables, enables them to have chemical processes that causes food to be used for growth and energy. Vital यानी important, preserved यानी किसी चीज़ को protect करके रखना। तो यहाँ पे ये बता रहे हैं मिस्टर नानी पालकी वाला कि जैसे एक इंसान को शक्ति चाहिए और वो शक्ति कहाँ से मिलती है? खाना खा के मिलती है कि हमने खाना खाया फिर हमें काम करने की शक्ति मिलती है, एनर्जी मिलती है। उसी तरह अर्थ के साथ भी यही है, उससे भी खाना चाहिए, उसे भी आप उसको उसकी हेल्थ पे ध्यान दो, पेड़ पौधे उसके मत काटो, उसकी फिशरीज जो हैं, उसकी क्रॉप लैंड्स जो हैं, उसकी ग्रास लैंड्स जो हैं, इन सबको डिस्टर्ब ना करो। तो ये उसकी अपने, और पॉल्यूशन नहीं करो, गंदगी मत करो अर्थ में, ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो ये सब अर्थ का खाना है और इसी से उसको ताकत मिलती है और इसी से इसकी ब्यूटी बढ़ती है, इसी से अर्थ हमारी ग्रो होती है, फ्लरिश होती है। तो एग्जैक्टली यहाँ पे एक इंसान की जो नीड्स होती हैं वो अर्थ की भी नीड है, और जो उसके वाइटल प्रोसेसेस हैं यानी जो इंपॉर्टेंट प्रोसेसेस उसमें होने हैं, जो भी केमिकल प्रोसेसेस अर्थ में चलते हैं, फोटोसिंथेसिस हो गया, ये हो गया, वो हो गया, सारे प्रोसेसेस जो होते हैं वो सबको चलने के लिए ये बहुत ज़रूरी है कि हम उसको रिस्पेक्ट करें और प्रिजर्व करें, यानी कि उसकी, उसके जितने भी प्रोसेसेस हैं प्रोटेक्ट करके रखें, उसमें साफ सफाई बनाए रखें। The earth's vital signs reveal a patient in declining health. अब मिस्टर नानी पालकी वाला 1994 में ये बात बताते हैं कि जो अर्थ है वो जो सिग्नल्स हमें दे रही है, कुछ साइन हमें दे रही है, अर्थ को देख के हमें कुछ जो चीज़ों को पता चलता है, उसे देख के ये पता चलता है कि एक पेशेंट की डिक्लाइनिंग हेल्थ है, यानी कि अर्थ एक पेशेंट है, एक मरीज़ बन चुकी है जिसकी हेल्थ डिक्लाइन हो रही है, यानी दिन पर दिन घटती जा रही है और ख़राब होती जा रही है। We have begun to realize our ethical obligations to be good stewards of the planet and responsible trustees of the legacy to future generations. Ethical obligations का मतलब क्या होता है? When someone is required to do something based on righteous standards of rules. And stewards का मतलब ये होता है manage और to look after, इसको हम managers भी कह सकते हैं। तो यहाँ पे बोल रहे हैं कि जो अर्थ की हालत है वो बहुत एक मरीज़ की तरह हो गई है और ख़राब होती जा रही है। ऑल्सो ये बताया जा रहा है कि हम ह्यूमन बींग्स के कुछ एथिकल ऑब्लिगेशंस हैं, यानी कुछ हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं, कुछ एथिक्स रिलेटेड, कुछ मॉरल रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं जो हमें अर्थ के लिए अब दिखानी हमने स्टार्ट कर दी है। We have begun, यानी कि हमें ये रियलाइज़ होना शुरू हो चुका है और हम क्या कर रहे हैं, एक अच्छे स्टीवर्ड्स की तरह, यानी एक अच्छे मैनेजर्स की तरह हमारी अर्थ को मैनेज कर रहे हैं। और रिस्पॉन्सिबल ट्रस्टीज़ यानी अच्छे मालिक, हम इस अर्थ में रह रहे हैं तो हम, अ, जिस जगह रह रहे हैं अभी तो एट प्रेजेंट हम उस जगह के ट्रस्टी हैं, मालिक है, तो एक अच्छे ट्रस्टी की तरह उसकी लेगेसी को हमें मेंटेन करना है फ्यूचर जनरेशन की। लेगेसी यानी कि जो ये अच्छा, अच्छा हमने अर्थ को बना रहे हैं, इसकी हेल्थ को मेंटेन करके रखा है, इसमें हमारे पर्यावरण को जो हमने साफ सुथरा रखा है वो हमें हमारी आने वाली जनरेशन के लिए रखना है और वैसा ही रखना है। तो हमें एक अच्छा स्टीवर्ड की तरह एक्ट करना है, यानी एक अच्छे मैनेजर की तरह एक्ट करना है।
The concept of sustainable development was popularized in 1987 by the World Commission of Environment and Development. तो जो ये कॉन्सेप्ट है सस्टेनेबल डेवलपमेंट का, ये 1987 में स्टार्ट किया था और किसने? वर्ल्ड कमीशन ऑफ एनवायरनमेंट ने स्टार्ट किया था, एनवायरनमेंट एंड डेवलपमेंट ने स्टार्ट किया था। तो ये जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट में इसका मीनिंग है कि economic development without depletion of natural resources, यानी कि हमें, हमें हमारे इकोनॉमिक डेवलपमेंट करना है, हमारे हमारी एनवायरनमेंट का डेवलप करना है, उसकी हेल्थ को बढ़ाए रखना है, हमारे को पेड़ पौधे नहीं काटने, हमें पोल्यूशन नहीं करना, हमें पॉपुलेशन नहीं बढ़ाना, हमें जीव जंतुओं की हैबिटेट को डिस्टर्ब नहीं करना, हमें फिशरीज़ को ओवर यूज़ नहीं करना, या किसी भी अर्थ के नेचुरल, यानी कुछ हमारा, हम सब ने साइंस में पढ़ा था कि कुछ रेन्यूएबल रिसोर्सेज होते हैं, कुछ नॉन रेन्यूएबल रिसोर्सेज होते हैं। जो रेन्यूएबल होते हैं यानी कि वो हमें नेचुरली मिल, नहीं मिलते हैं और उसको हम थोड़ा रीयूज़ वगैरह कर सकते हैं। और जो नॉन रेन्यूएबल रिसोर्सेज होते हैं ये अर्थ के नेचुरल रिसोर्सेज होते हैं और उनको बनने में बहुत मिलियंस ऑफ ईयर्स लग जाते हैं, जैसे सॉइल हो गई, पेट्रोल हो गया, ये सब चीज़ें। तो वो ये कह रहे हैं कि इन सब नॉन रेन्यूएबल रिसोर्सेज को यूज़ करने के लिए हमें ध्यान देना है कि जो अर्थ के नेचुरल रिसोर्सेज हैं वो डिप्लीशन ना हो, यानी घटे ना, कम ना हो, और फ्यूचर जनरेशन के लिए ऐसा ना हो कि बचे ही ना, हमने सब खा पी के यहीं ख़त्म कर दिया। तो इसी कॉन्सेप्ट को सस्टेनेबल डेवलपमेंट कहते हैं और ये concept World Commission on Environment and Development ने स्टार्ट किया था 1987 में। In its report it defined, तो जब World Commission on Environment and Development की जो इन्होंने रिपोर्ट बनाई थी अपनी, उसमें इन्होंने सस्टेनेबल डेवलपमेंट को क्या डिफाइन किया? The idea is, यहाँ से स्टार्ट है इसकी definition, development that meets the needs of the present without compromising, compromising the ability of future generations to meet their needs, that is without stripping the natural world of resources future generations would need. Stripping यानी क्लियर करना, एम्प्टी करना, हटाना। तो सस्टेनेबल डेवलपमेंट का मतलब ये है कि हम जो भी नीड्स है हमारी उसको पूरा कर रहे हैं बिना हमारी फ्यूचर जनरेशन की नीड्स को कॉम्प्रोमाइज़ करते हुए, यानी उनकी नीड्स को नज़रअंदाज हम नहीं कर सकते। जिस चीज़ की आज हमें ज़रूरत है उन्हीं एग्जैक्टली सेम चीज़ों की कल हमारी फ्यूचर जनरेशन को भी ज़रूरत होगी। तो वो ये कह रहे हैं कि ऐसा नहीं करें कि हम स्ट्रिप कर दें जो भी सारे जो हमारी नीड्स हैं उसको हम क्लियर कर दें, यानी सारे नेचुरल रिसोर्सेज को ख़त्म कर दें, रिमूव कर दें हमारे अर्थ में से, और फिर कुछ भी ना बचे हमारी फ्यूचर जनरेशन्स के लिए। In the zoo at Lusaka, Zambia, there is a cage where the notice reads, the world's most dangerous animal. Inside the cage, there is no animal but a mirror where you can see yourself. Thanks to the efforts of the member, number of agencies in different countries, a new awareness has now dawned upon the most dangerous animal in the world. तो लुसाका जाम्बिया में एक जू है जहाँ पर क्या है, एक बड़ा सा केज है, एक बड़ा सा पिंजरा रखा हुआ है जिसमें अंदर कोई एनिमल नहीं है बल्कि एक मिरर है और मिरर के ऊपर वहाँ लिखा है the world's most dangerous animal. तो जब हम वहाँ देखते हैं तो वहाँ पे हमें कोई एनिमल नहीं दिखता, हमें उस मिरर में हमारी रिफ्लेक्शन यानी हमें हम खुद को देख सकते हैं उसमें। तो इसका मतलब ये है कि हम इंसान सबसे बड़े जानवर हैं, इंसान जानवरों से भी ज़्यादा गए बीते हैं। क्यों? क्योंकि हमने उनकी स्पीशीज़ जो है उनको डिस्टर्ब किया है, उनके हैबिटेट को डिस्टर्ब किया है, उनके नेचुरल रिसोर्सेज को डिस्टर्ब किया है। ऑल्सो हमने उनके रहने की जगह को ख़त्म किया, यानी हमने फॉरेस्ट बिल्कुल क्लियर कर दिए हैं, पेड़ पौधे काटते गए हैं जहाँ पे वो लोग रहते हैं। तो वो ये बोल रहे हैं कि thanks to the efforts of the number of agencies, बहुत सारी एजेंसीज, बहुत सारे ग्रुप्स जो हैं, ऑर्गेनाइजेशंस हैं, उनको ये thank कर रहे हैं मिस्टर नानी पालकीवाला इस आर्टिकल में कि अलग-अलग कंट्रीज़ में जो अलग-अलग एजेंसीज हैं ये क्या कर रही हैं, ये अवेयरनेस क्रिएट कर रही हैं, लोगों को जागरूक कर रही हैं किस बारे में कि ये जो डेवलपमेंट है, सस्टेनेबल डेवलपमेंट का कॉन्सेप्ट है उसके बारे में कि हम लोग की क्या रोल्स हैं, क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं। बहुत सारी कंट्रीज़ में बहुत सारी एजेंसीज इस पर काम कर रही हैं। और डॉन्ड अपॉन यानी कि बिगिन, यानी इन लोगों ने शुरू कर दिया है the world's most dangerous animal on the world के ऊपर काम करना, यानी हम ह्यूमन बींग्स पे इन्होंने काम करना स्टार्ट कर दिया क्योंकि हमें ये अवेयर कर रही हैं कि हमें कैसे हमारी एनवायरनमेंट को, हमारे पर्यावरण को बचा के रखना है, सिर्फ हमारे लिए नहीं हम बल्कि हमारी फ्यूचर जनरेशन्स के लिए भी। He has realized the wisdom of shifting from a system based on domination to one based on partnership. तो यहाँ पे क्या बोल रहे हैं, यहाँ पे वो ये बोल रहे हैं कि हम हम लोगों ने जो जो ये एजेंसीज हैं इन लोगों ने हमें क्या सिखाया है कि हम शिफ्ट हो गए हैं एक ऐसे सिस्टम से जो डोमिनेशन पे बेस्ड नहीं है बल्कि पार्टनरशिप पे बेस्ड है। अब डोमिनेशन क्या होता है? डोमिनेशन माने कि एक जो सबसे सुपीरियर हेड होता है और उसके नीचे सारे लोग आते हैं और वो उसको डोमिनेट करता है, यानी कि उनको दबाने की कोशिश करता है। तो हम लोग पहले क्या कर रहे थे, अर्थ को डोमिनेट कर रहे थे, यानी कि उसके उसकी उसकी हेल्प नहीं कर रहे थे, बल्कि उसकी नीड्स को नहीं समझ रहे थे, बल्कि क्या कर रहे थे, उसे दबाने की कोशिश कर रहे थे, बस उसके हम रिसोर्सेज ओवर यूज़ करे जा रहे थे, अंधाधुंधली यूज़ कर रहे थे। लेकिन अब हम लोग क्या हो गए हैं, इस डोमिनेशन से शिफ्ट हो गए हैं, यानी हमारे व्यूज़ शिफ्ट हो गए हैं और डोमिनेशन से हम किस पे आ गए हैं, पार्टनरशिप पे। पार्टनरशिप यानी कि साथ मिलके काम करना, जो भी सारे लॉसेज हैं, जो भी सारे गेन्स हैं, सब साथ मिलके इक्वली शेयर करना। तो अब ह्यूमन बींग्स अर्थ के साथ पार्टनरशिप में रहते हैं, यानी कि अगर अर्थ से वो नेचुरल रिसोर्सेज लेते हैं तो इन रिटर्न उसको उसकी हेल्थ पे भी ध्यान देते हैं, उसको ध्यान दे रहे हैं कि कहाँ पे अगर एक जगह हम चार पेड़ काटते हैं तो दूसरी जगह हमें बारह पेड़ लगाने भी हैं। इस तरीके से एक पार्टनरशिप का एक मेल जोल वाला बन के एक रिलेशनशिप बन गया है। तो ये लोगों के माइंड्स में अब शिफ्ट आ गया है, यानी उनके व्यूज़ में अब शिफ्ट आ गया है।
Scientists have catalogued about 1.4 million living species with which mankind shares the earth. Estimates vary widely as regards the still uncatalogued living species. Biologists reckon that about 3 to uh, 100 million other living species still languish unnamed in igno, uh, ignom, uh, ignominious darkness. So so, यहाँ पे क्या बता रहे हैं साइंटिस्ट ये बता रहे हैं कि उन्होंने ये चीज़ बताया कि हमें 1.4 मिलियन लिविंग स्पीशीज़ के साथ इस वर्ल्ड को, इस दुनिया को शेयर करना है, यानी कि हमारे अलावा 1.4 मिलियन लिविंग स्पीशीज़ यानी अलग अलग जीव जंतु की प्रजातियाँ इस अर्थ पे एग्जिस्ट करती है और हमें अकेले नहीं बल्कि उन सब स्पीशीज़ के साथ हमारी हमारी अर्थ को शेयर करना है। ऑल्सो उन्होंने क्या बताया है कि कैटलॉग की हुई है उन्होंने, यानी इन इस पूरी 1.4 मिलियन स्पीशीज़ की उन्होंने लिस्ट बनाई हुई है, ये तो उन्हें पता है, लेकिन और भी उन्होंने एस्टिमेट्स बताए हैं कि कुछ स्टिल अनकैटलॉग लिविंग स्पीशीज़ यानी और भी कुछ लिविंग स्पीशीज़ हैं जो अबाउट थ्री से लेके हंड्रेड मिलियन तक हैं, उनकी भी लिस्ट बनी हुई है, लेकिन वो अभी गुमनामी के अंधेरों में है, यानी कि वो लैंग्विश कर रहे हैं, यानी कि वो अभी वाइटैलिटी या पर्सन की अभी उनका उनके बारे में पता नहीं चला है कि ये जो अभी है ये एग्जिस्ट तो कर रहे हैं लेकिन अभी हम लोगों के सामने नहीं आए कि ये कहाँ है, वर्ल्ड के किस पार्ट में ये लोग हैं। तो हमें 1.4 मिलियन स्पीशीज़ के साथ तो एग्जिस्ट करना ही है, साथ ही साथ ये जो नहीं मिले हैं स्पीशीज़ उनके साथ भी हमें शेयर करना है, अकेले नहीं करना है। और ये लोग लैंग्वेज कर रहे हैं, लैंग्वेज का मतलब ये है कि लूज और lack of vitality of a person और अ प्लांट एनिमल ग्रो वीक, यानी ये गुमनामी के अंधेरों में है, पता नहीं अभी ये कहाँ है। और इग्नोमीनस डार्कनेस यानी disgraced as no one has knowledge about them, किसी के इनके बारे में भी नॉलेज नहीं है कि कहाँ है। सो, अकेले नहीं शेयर करना है, अकेले नहीं सब खा पी के ख़त्म करना है, बल्कि सारी स्पीशीज़ के साथ, फ्यूचर जनरेशन्स के साथ, सबके साथ हमें शेयर करना है और सबको एक हेल्दी प्लानट देना है। तो ये किसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है? ये आपकी और हमारी सबकी मिलके एक रिस्पॉन्सिबिलिटी है। हमें पार्टनरशिप में काम करना है अर्थ के साथ, ताकि अर्थ की हालत हम अच्छी बना के रखें, ना कि बुरी कर दें। One of the early international commissions which dealt inter alia with the question of ecology and environment was the Brand Commission, which had a distinguished Indian as one of its members, Mr. L.K. Jha. तो वो ये कह रहे हैं कि अलग अलग कंट्रीज़ में बहुत सारी एजेंसीज काम कर ही रही थी ह्यूमन बींग्स को अवेयर करने के लिए, उन्हीं में से एक इंटर आलिया यानी अमंग दी अदर्स, वो बहुत सारी एजेंसीज में से एक और एजेंसी थी जिसका नाम क्या था? ब्रांड कमीशन। जिसका नाम क्या था? ब्रांड कमीशन। ये एक इंटरनेशनल कमीशन थी जो किस पे काम कर रही थी? ह्यूमन बींग्स को अवेयर करने पे काम कर रही थी। और इसमें इस, ये एक इंटरनेशनल थी, एक एजेंसी थी और इसमें एक इंडियन मेंबर थे जिनका नाम था मिस्टर एल के झा। तो the first Brand report raise the question, जब ये ब्रांड रिपोर्ट कमीशन की पहली रिपोर्ट आई एनवायरनमेंट के बारे में और ह्यूमंस के बारे में, तो उसमें एक क्वेश्चन था उस रिपोर्ट में। वो क्या क्वेश्चन था?
Are we to leave our successors a scorched planet of advancing deserts, impoverished landscapes and ailing environment? तो यहाँ पे स्कॉर्च का मतलब क्या है? Burn the surface without heat और फायर। एक सरफेस जो जला हुआ है, हीट है उसमें, फायर की वजह से पूरा ख़राब हो चुका है और उस पर कोई वेजिटेशन यानी पेड़ पौधे, ग्रीनरी, हरियाली नहीं है। एलिंग यानी कि पुअर हेल्थ, या इन पुअर हेल्थ यानी कि जो बहुत ही हेल्थ जिसकी ख़राब है। इम्पावरिश्ड यानी कि मेड पुअर, उसको पुअर बना दिया यानी बिल्कुल आपने ख़राब बना दिया। तो उस फर्स्ट ब्रांड रिपोर्ट की रिपोर्ट में जो क्वेश्चन था वो ये था कि क्या हम लोग ऐसा करने वाले हैं कि हमारी अर्थ को हमारे सक्सेसर्स यानी आने वाली फ्यूचर जनरेशन, आने वाली जो पीढ़ी है उनके लिए एक स्कॉर्च्ड प्लैनेट छोड़ेंगे, यानी कि ऐसा प्लैनेट जिसकी ज़मीन बिल्कुल बंजर है, ख़राब हो चुकी है, जिस पे कोई वेजिटेशन नहीं है। और एडवांसिंग डेजर्ट्स यानी कि हमने पेड़ पौधों को डेजर्ट्स में, रेगिस्तानों में कर कन्वर्ट कर लिया है और उसको हमने उसकी हमने उसका ध्यान ही नहीं रखा, तो हमने आपके लिए भी एक ख़राब चीज़ प्रेजेंट करी है यानी बचा के रखी है। इम्पावरिश लैंडस्केप्स यानी कि वो सारे लैंडस्केप्स जिनको हमने पुअर कर दिया यानी ख़राब कर दिया है, और एक एलिंग एनवायरनमेंट यानी एक अनहेल्दी एनवायरनमेंट हम छोड़ेंगे किसके लिए? हमारे सक्सेसर्स के लिए। तो वो इस रिपोर्ट में हम ह्यूमन से ये क्वेश्चन कर रहे थे। Mister Lester R. Brown in his thoughtful book The Global Economic Prospect points out that the Earth's principal biological systems are four: fisheries, forest, grasslands and croplands. तो अब यहाँ पे मिस्टर लेस्टर आर ब्राउन, ये भी एक पर्सन है और इनकी एक बहुत फेमस बुक थी जिसका नाम था द ग्लोबल इकोनॉमिक प्रॉस्पेक्ट। इसमें ये क्या बताते हैं कि हमारी अर्थ में चार इंपॉर्टेंट बायोलॉजिकल, अ, क्या है फैक्टर्स हैं और सिस्टम्स हैं जिनका नाम है फिशरीज, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं ये फिशरीज हैं, ये फॉरेस्ट है, ये आपके ग्रासलैंड्स हैं और ये आपके क्रॉपलैंड्स हैं। तो ये जो चार फैक्टर्स हैं, जो चार सिस्टम्स हैं, ये हमारे बायो के, हमारे इन्वायरमेंट के सबसे इंपॉर्टेंट सिस्टम्स हैं। और क्यों है? क्योंकि यही सब चार चीज़ें हैं जो हमारे, अ, इंडस्ट्रीज़ को as a raw material serve करती हैं। And they form the foundation of the global economic system. और ये चारों जितने वो हैं, जो चारों ये फैक्टर्स हैं, ये पूरे हमारे ग्लोबल इकोनॉमिक सिस्टम की फाउंडेशन है, यानी कि बेस बनाते हैं। In addition to supplying our food, these four systems provide virtually all the raw material for industry except minerals and petroleum derived synthetics. तो ये कह रहे हैं कि ये जो चार सिस्टम्स हैं ये हमको फूड प्रोवाइड करते हैं। फिश से हमको फूड मिलता है, क्रॉपलैंड्स यानी ये सारे जितने भी लैंड्स हैं, क्रॉप्स हैं जहाँ पे खेती होती है, यहीं से हमें अनाज मिलता है। फॉरेस्ट से हमें कितनी यूजफुल चीज़ें मिलती हैं। तो यही सब चीज़ें हैं जो हमको क्या प्रोवाइड करती है, फूड तो प्रोवाइड करती ही करती है, लेकिन ये एक हर इंडस्ट्री की रॉ मटीरियल के, के को भी सर्व करती है। एज अ रॉ मटेरियल इनको इन सब चारों फैक्टर्स से ही मिलता है।
और वो ये बोल रहे हैं कि सिर्फ कौन सी दो इंडस्ट्रीज़ हैं, मिनरल्स और एक पेट्रोलियम ड्राइव सिंथेटिक्स, यानी जहाँ पे आर्टिफिशियल सब्सटेंसेस लगते हैं, सिर्फ इनको छोड़ के बाकी हर इंडस्ट्रीज़ में यही चारों कंपोनेंट्स में से रॉ मटेरियल जाता है। In large areas of the world, human claims on these systems are reaching as an unsustainable level, a point where their productivity is being impaired. Impaired यानी कि वीक होना या फिर किसी चीज़ का डैमेज हो जाना, ख़राब हो जाना। तो यहाँ पे बोल रहे हैं कि अर्थ में, कि ये जो पूरे वर्ल्ड में ह्यूमन बीइंग क्या क्लेम कर रहे हैं, ये बता रहे हैं, ह्यूमन बींग्स देख रहे हैं और समझ रहे हैं कि ये जो चार कंपोनेंट्स हमने पढ़े थे, फिशरीज, ग्रासलैंड्स, क्रॉपलैंड्स और हमारे फॉरेस्ट, ये अब एक अनसस्टेनेबल लेवल पे पहुंच रहे हैं। यानी कि उस हमने इन चारों, अ, लेवल्स को, इन चारों, अ, सिस्टम्स को इतना ओवर यूज़ कर लिया है कि ये सस्टेनेबल नहीं है, यानी कि ये जो हमारी फ्यूचर जनरेशन्स के लिए अब बिल्कुल भी बचने के काबिल नहीं बची हैं। सोचो ये कब बोल दिया था, 1994 में, आज तो 2021 चल रहा है, तो आज कितना ज़्यादा यहाँ पर आप सोच सकते हैं कि हालत ख़राब है अर्थ की। When this happens, fisheries collapse, forests disappear, grasslands are converted into barren wastelands and croplands deteriorate. Barren wastelands यानी कि barely inhabited piece of land. जो ये आप पिक्चर देख रहे हैं मेरे लेफ्ट हैंड साइड पे एक बैरन वेस्टलैंड है। तो वो बोल रहे हैं कि अगर ये जो चार हमारे बायोलॉजिकल सिस्टम्स हैं ये अनसस्टेनेबल हुए, यानी कि ये फ्यूचर जनरेशन के लिए बचेंगे नहीं, हम ही यहाँ पे इसको ओवर यूज़ करके खा पी के ख़त्म कर देंगे, तो फिशरीज कोलैप्स हो जाएंगी, यानी फिशरीज की स्पीशीज़ ख़त्म हो जाएंगी, उनका नंबर बहुत कम हो जाएगा, घट जाएगा, और फॉरेस्ट डिसअपेयर हो जाएंगे। क्यों डिसअपेयर होंगे? क्योंकि हमने इतना डिफॉरेस्टेशन कर लिया है कि अब जंगल फॉरेस्ट अब बचेंगे ही नहीं, ग्रासलैंड्स भी नहीं बचेंगे, क्योंकि पूरे लैंड से वो ग्रास, पूरी घास को पूरी क्लियर करते जा रहे हैं अपना कंस्ट्रक्शन करने के लिए, ऑब्वियसली ग्रासलैंड्स भी नहीं बचेंगी। And they are converted into barren wasteland. तो जब ग्रासलैंड्स हटेंगी तो किस में कन्वर्ट हो जाएंगी? बैरन वेस्टलैंड्स, यानी कि वो ज़मीन जो बंजर है, जो फर्टाइल नहीं है, यानी जिसमें पेड़ पौधे लगाने के लिए भी अब ज़रूरत की नहीं है, ख़राब है, ये किसी यूज़ की नहीं है, तो ऐसे बैरन वेस्टलैंड्स बचेंगे। एंड क्रॉपलैंड्स डेटोरिएट, और जो क्रॉपलैंड्स हैं जिस लैंड पे हम लोग खेती बाड़ी करते हैं, एग्रीकल्चर करते हैं, वो डेटोरिएट होगी, यानी बिकम प्रोग्रेसिवली वर्स, डिक्लाइन हो जाएगी, यानी ख़त्म होने की वर्ज पे आ जाएगी। In a protein conscious and protein hungry world, overfishing is common every day. तो ये बताए जा रहे हैं कि आज का जो दुनिया है, 1994 की भी, आज तो फिश को बहुत ज़्यादा कंज्यूम लोग करते ही हैं, 1994 में भी ऐसा होता था कि लोग जो हैं वो प्रोटीन कॉन्शियस हो गए, यानी प्रोटीन के लिए हंग्री हो गए, भूखे हो गए, और प्रोटीन का सबसे मेजर सोर्स क्या होता है? फिश होता है। तो नॉ मतलब वेजिटेरियन लोग भी नॉन वेजिटेरियन में कन्वर्ट हो जाते हैं। क्यों? क्योंकि उनको लगता है कि हम फिश खाएंगे तो हमें शायद प्रोटीन मिले। सब नहीं, एटलीस्ट कुछ लोग तो कर रहे हैं, एंड ऑलरेडी बहुत सारी जनता वो है ही जो प्रोटीन के लिए हंग्री है, तो वो क्या कर रहे हैं? ओवर फिशिंग कर रहे हैं, जिसकी वजह से फिशरीज बहुत कम हो रही हैं।
In poor countries, local forests are being decimated in order to procure firewood for cooking. Decimated यानी to reduce in number, numbers उनके घट रहे हैं, और प्रोक्योर करना यानी ऑब्टेन करना, यानी किसी चीज़ को पाना। तो जितनी भी पुअर कंट्रीज़ हैं वो लोग क्या कर रहे हैं, उनके पास गैस चूल्हा तो है नहीं, तो वो लोग क्या करते हैं, लकड़ी जलाते हैं, लकड़ी पे ऐसे का वो चूल्हा बनाते हैं और उस पर खाना पकाते हैं। तो वो क्या करते हैं, लकड़ी कहाँ से मिलेगी, जाहिर सी बात है वो लोग आसपास के जंगलों में जाते हैं, पेड़ काटते हैं और वहाँ से जितना वुड मिलता है वो फायरवुड मिलता है, उसको उसको जला के उसमें पॉट रख के उसमें खाना बनाते हैं, जैसे कि आप इस पिक्चर में देख सकते हो। तो जितना भी ये वुड है ये कहाँ से आ रहा है, ये सारा वुड, ये सारा वुड आ रहा है हमारे फॉरेस्ट से ही। उन्होंने जंगल काटे तब जाके उनको ये फायरवुड मिला है। In some places, firewood has been has become so expensive that what goes under the pot now costs more than what goes inside it. ये लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है यहाँ पे कि अब बता रहे हैं कि अब तो हालत इतनी ख़राब हो गई है, जो फायरवुड है ये अब फायरवुड इतना महंगा हो गया है कुछ कुछ जगहों पे कि अब what goes inside the pot is less expensive expensive that what goes under it. ये पॉट है, इसके अंदर खाना बन रहा है। वो कह रहे हैं कि ये जो फायरवुड लगा हुआ है यहाँ पे, जो लकड़ी के यहाँ पे लॉग्स रखे हुए हैं जिसको जला के खाना बनाया जा रहा है, ये अब इतना एक्सपेंसिव हो गया कि अब जो इसके अंदर खाना पक रहा है वो इतना महंगा नहीं है जितना फायरवुड महंगा हो गया है। तो खाने से ज़्यादा कीमत लकड़ी की हो गई है, तो खाना पकाना आप सोचिए कितना महंगा पड़ता होगा। तो लोगों ने बहुत सारे फॉरेस्ट काटे हैं ये लकड़ियों के लिए, इन फायरवुड के लिए। Since the tropical forest is, in the words of in the words of Mr. Myers, the powerhouse of evolution, several species of life face extinction as a result of its destruction. तो ट्रॉपिकल फॉरेस्ट यानी कि जो घने जंगल हैं, बड़े-बड़े जंगल हैं, वो क्या है, उनको मिस्टर मायर्स क्या बोलते हैं, the power house of evolution. Power house of evolution, evolution यानी जहाँ से कोई चीज़ ईजाद होती है, यहाँ से जहाँ से बहुत सारी चीज़ें आती हैं। तो मिस्टर मायर, मायर कहते हैं, डॉक्टर मायर कहते हैं कि ये जो हमारे जंगल हैं, ये जो हमारे कंट्री के ट्रॉपिकल फॉरेस्ट हैं, ये क्या है, ये पावर हाउस ऑफ एवोल्यूशन है। क्यों उसको एवोल्यूशन कह रहे हैं? क्योंकि यहाँ पे बहुत सारी स्पीशीज़ इवॉल्व हो रही है, बहुत सारे जीव जंतुओं का यहाँ पे घर है, वो इन्हीं जंगलों में रहते हैं। Several species of life face extinction as a result of destruction. और अगर हम इन फॉरेस्ट को, इन ट्रॉपिकल फॉरेस्ट को डिफॉरेस्टेशन कर रहे हैं, यानी कि इनके पेड़ पौधों को काट रहे हैं, तो बहुत सारी स्पीशीज़ डिस्ट्रक्शन यानी बर्बादी फेस कर रही हैं, क्योंकि उनका घर उजड़ जा रहा है। फिर वो कहाँ रहेंगे, क्योंकि आप फॉरेस्ट कट कर रहे हो तो ये स्पीशीज़ कहाँ रहेंगी, ये तो उन्हीं का घर है। It has been well said that forest precede mankind, deserts follow. Now ये बहुत एक मीनिंगफुल पिक्चर है कि बीच में कौन है, बीच में ह्यूमंस हैं। तो ह्यूमंस को अपने पूर्वजों से क्या मिला? फॉरेस्ट मिले, घने जंगल, हरियाली, खूबसूरत दुनिया उनको विरासत में मिली, उनको एज अ लेगेसी मिली इंसान को। और उन्होंने अपनी फ्यूचर जनरेशन के लिए उसको किस चीज़ में कन्वर्ट कर दिया? बैरन लैंड्स और डेजर्ट्स में। यानी इतना डिफॉरेस्टेशन कर दिया, इतने पेड़ पौधे काट लिए और सब कुछ खुद यूज़ करके बैठ गए कि जो इतनी अच्छी चीज़ उनको पूर्वजों से मिली थी वो कन्वर्ट करके क्या दी उन्होंने अपनी फ्यूचर जनरेशन को? डेजर्ट्स, खाली रेगिस्तान, बैरन लैंड्स जो अब उनके किसी यूज़ के नहीं हैं। The world's ancient patrimony of tropical forest is now eroding at the rate of 40 to 50 million acres a year, and the growing use of dung for burning deprives the soil for an important natural fertilizer. तो वो ये कह रहे हैं कह रहे हैं कि ये जो पैट्रिमनी है, पैट्रिमनी यानी कि property inherited from the father और एंसेस्टर्स, जो भी प्रॉपर्टी आपको अपने बाप से, अपने दादा से, अपने फादर्स, अपने पूर्वजों से मिलती है उसे हम पैट्रिमनी कहते हैं। तो वो कह रहे हैं कि जो ट्रॉपिकल फॉरेस्ट है ये पैट्रिमनी यानी हमें हमारे पूर्वजों से मिली गई है और अब वो इरोड हो रही है बहुत तेज़ रेट पे। इरोड हो रही है यानी ख़राब हो रही है, उसका जो फर्टाइल ऊपर का जो लेयर ऑफ सॉइल है वो अब जा रहा है क्योंकि पेड़ पौधे कट रहे हैं। वो 40 टू 50 मिलियन एकर्स लैंड पर ईयर जा रहा है। एक साल में 40 से 50 एकड़ लैंड खराब हो जा रहा है यानी कि इरोड हो जा रहा है। And growing use of dung, अब डंग क्या है? गोबर के कंडे जिन्हें हम कहते हैं, या फिर एनिमल्स का जो सॉलिड वेस्ट होता है उसे हम डंग कहते हैं। तो लोग इस डंग को, इन गोबर के कंडों को क्या कर रहे हैं, इनको जला रहे हैं और इनके ऊपर कुछ खाना बनाते हैं। इसको एज अ फायरवुड, इसको एज अ, मतलब फायर यूज़ कर रहे हैं जिसके ऊपर रख के खाना बना रहे हैं। किसको? डंग को, एनिमल डंग को। तो वो कह रहे हैं कि इतना ज़्यादा आप नेचुरल, और ये डंग क्या है? नेचुरल फर्टिलाइज़र है हमारे लिए। हम इसको सॉइल में डालते हैं और सॉइल को क्या करते हैं? फर्टाइल बनाते हैं, यानी कि अच्छी क्वालिटी का बनाते हैं। तो वो कह रहे हैं कि नेचुरल रिसोर्सेज जो ये है, यानी कि जो डंग है इसको भी ओवर यूज़ कर रहे हैं, जिसकी वजह से फर्टिलाइजिंग पॉसिबल नहीं हो पा रही है। और एक हमारा नेचुरल फर्टिलाइज़र जो कि सॉइल के लिए इंपॉर्टेंट है वो हमें नहीं मिल पा रहा है, जो कि है animal dung. The World Bank estimates that a five-fold increase in the rate of forest planting is needed to cope with the expected fuel wood demand in the year 2000. अब फाइव फोल्ड का मतलब क्या है? फाइव टाइम्स, पाँच गुना ज़्यादा को बोलते हैं फाइव टाइम्स। और कोप मतलब इस चीज़ से डील करने के लिए या इस चीज़ से सर्वाइव करने के लिए। तो जो वर्ल्ड बैंक है उसने एस्टिमेट लगाया है, यानी अनुमान लगाया था। कब लगाया था? 1994 में, और बोला था कि हमें हमारा ट्रीज या प्लांट्स को प्लांट करने के लिए, यानी और पेड़ पौधे लगाने के लिए फाइव टाइम्स हमें इंक्रीज करना पड़ेगा हमारा रेट। क्यों? क्या कि हमें जो 2000 में, ईयर 2000 में जो हमारी नीड्स होगी फ्यूल वुड की, यानी कि हमें फ्यूल वुड चाहिए लकड़ी के लिए जो हमें नीड्स होगी उसको कोप करने के लिए, उसे सर्वाइव करने के लिए एट प्रेजेंट यानी 1994 में हमें क्या करना पड़ेगा, पाँच गुना ज़्यादा पेड़ पौधे लगाना इंक्रीज करना पड़ेगा।
जेम्स पेथ, ये जो पिक्चर आप यहाँ पे देख रहे हैं ये मिस्टर जेम्स पेथ की है। He is the president of the World Resources Institute. ये वर्ल्ड रिसोर्सेज इंस्टीट्यूट के कौन है? प्रेसिडेंट है। He said the other day, we were saying that we are losing the forest at an acre a second, but it is much closer to an acre and a half to a second. तो ये बताते हैं कि आपने तो, आ, हम सब ने कहा था कि हम लोग हर सेकेंड वन एकड़ लैंड वेस्ट कर रहे हैं, यानी कि हम खो रहे हैं, फॉरेस्ट कट रहा है, लेकिन ऐसा नहीं हो रहा। Acre and half, one and half acre her second जा रहा है, यानी कि और ज़्यादा इतना एकड़ ऑफ लैंड जो है वो जा रहा है, यानी कि कट रहा है। ओके, यानी हम इतना, इतना एकड़ ऑफ फॉरेस्ट जो है हम हर सेकेंड लूज कर रहे हैं, एवरी सेकेंड, एक एक सेकेंड में। आप सोचिए कितना ज़्यादा वर्स्ट कंडीशन थी तब, अभी भी तो, अभी तो और वर्स्ट की भी वर्स्ट हो गई है। Article 48A of the Constitution of India provides that the state shall endeavor to protect and improve the environment and to safeguard the forest and wildlife of the country. तो एंडेवर का मतलब क्या होता है? एंडेवर मतलब trying hard to achieve something, जब आप बहुत ज़्यादा कोशिश करो किसी चीज़ को पाने के लिए। तो वो ये बोल रहे हैं कि आर्टिकल 48A जो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन की जो बुक है उसमें ये आर्टिकल बोलता है कि ये the state shall endeavour to protect improve the environment, कि हमारा जो स्टेट है यानी हमारी जो कंट्री है उसको बिल्कुल पूरी पूरी कोशिश करनी चाहिए हमारे फॉरेस्ट को सेव करने की और बचा के रखने की, और साथ ही हमारे फॉरेस्ट को बचाना है, हमारी वाइल्ड लाइफ को और हमारी कंट्री की हर एक नेचुरल रिसोर्सेज को बचा के रखना है। तो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में भी हमारी जो लॉ बुक है उस तक में ये स्टेटमेंट्स लिखे गए हैं। But what causes endless anguish is the fact that laws are never respected nor enforced in India. Anguish यानी कि पेन, दुख। तो ये बता रहे हैं कि कॉन्स्टिट्यूशन तक में भी इतनी इंपॉर्टेंट चीज़ें लिखी हुई हैं हमारे एनवायरनमेंट के बारे में, पर जो एंग्विश जो लगती है, जो पेन जो होता है, वो ये देख के होता है कि इस चीज़ को कोई फॉलो नहीं कर रहा है, और इस चीज़ को अगर किसी ने फॉलो नहीं किया तो उसके अगेंस्ट कोई, कोई स्ट्रिक्ट कदम भी हमारी गवर्नमेंट नहीं उठा रही। For instance, the Constitution says that casteism, untouchability and bonded labor shall be abolished, but they flourish shamelessly even after the 44 years of the operation of the Constitution. तो अबॉलिश यानी किसी, किसी चीज़ को एंड कर देना, किसी चीज़ पे रोक लगाना, और कास्टिज्म यानी कि discriminating on the grounds of caste, यानी कि अलग-अलग जातियों पे, अलग-अलग रिलीजन के बेसिस पे जब आप लोगों में डिस्क्रिमिनेट करते हो, भेदभाव करते हो, तो उसे कास्टिज्म कहते हैं। तो वो ये कह रहे हैं कि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में एक और चीज़ लिखी हुई है कि कास्ट के बेसिस पे या, आ, अनटचेबिलिटी, छुआछूत के बेसिस पे, या लेबर, बॉन्डेड लेबर यानी किसी को ज़बरदस्ती लेबर कराना यानी काम कराने पे भी हमारे यहाँ सज़ा है, हमारे यहाँ रूल्स दिए गए हैं, लेकिन शेमलेसली फिर भी ये चीज़ें बिल्कुल फॉलो की जा रही हैं और इस पर कोई कुछ नहीं कह रहा। तो एग्जैक्टली सेम चीज़ वो इससे कंपेयर कर रहे हैं कि जो एनवायरनमेंट से रिलेटेड जो रूल्स एंड लॉज बनाए गए हैं उसके साथ भी यही चीज़ हो रही है। A recent report of our Parliament Estimates Committee has highlighted the near catastrophic depletion of India's forest over the last 4 decades. अब catastrophic depletion क्या होता है? A harmful reduction in a number of something. जब कोई चीज़ बहुत तेज़ी में और बहुत जल्दी में अपने नंबर में कम हो रही है यानी घट रही है। तो यहाँ पे कैटास्ट्रोफिक डिप्लीशन किसके बारे में बात करी गई है? हमारे फॉरेस्ट के बारे में, यानी कि हमारे पूरे जितने पेड़ पौधे और हमारे जंगलों के बारे में बात करी गई है। तो वो ये कह रहे हैं पार्लियामेंट एस्टिमेट्स कमेटी ने अभी एक रिसेंटली रिपोर्ट बनाई है, यानी कि 1994 में रिसेंटली उस समय एक रिपोर्ट बनाई थी और क्या हाईलाइट की थी उसमें रिपोर्ट में बात, ये बात हाईलाइट करी थी कि एक कैटास्ट्रोफिक डिप्लीशन हो रहा है हमारे इंडिया के फॉरेस्ट में ओवर लास्ट 4 डेकेड्स, यानी 40 ईयर्स, 4 डेकेड्स यानी 40 सालों से बहुत तेज़ी में हमारे जो फॉरेस्ट हैं वो कट रहे हैं और उनके नंबर्स घट रहे हैं। India, according to reliable data, is losing its forest at the rate of 3.7 million acres a year. और इंडिया के बारे में उस रिपोर्ट में ये बात बोली गई थी कि इंडिया 3.7 मिलियन एकर्स ऑफ जो लैंड है वो लूज कर रहा है हर साल, हर साल इतना एकड़ ऑफ लैंड वो लूज कर रहा है। Large areas officially designated as forest land are already virtually treeless. तो गवर्नमेंट ने जो बड़े-बड़े एरियाज हैं जिनको फॉरेस्ट घोषित किया था कि ये फॉरेस्ट है इसमें और कोई काम नहीं होगा, वो अब वर्चुअली ट्रीलेस हो रहे हैं। यानी कि वर्चुअली ट्रीलेस का मतलब गवर्नमेंट ने क्या किया, कुछ छोटा सा हिस्सा आप एक बड़े से फॉरेस्ट में से दे दिया किसी को कि हाँ इस पे आप कुछ अपना काम कर लो, इस पे आप अपनी बिल्डिंग खड़ी कर लो, यहाँ पे आप अपना इंडस्ट्री बना लो, कुछ भी। तो वो वर्चुअली ट्रीलेस यानी धीरे धीरे वो फॉरेस्ट वाले जो लैंड्स हैं वो भी अब क्या हो रहे हैं, ट्रीलेस हो रहे हैं, यानी कि वहाँ ट्रीज खत्म हो रहे हैं। The actual loss of forest is estimated to be about 8 times the rate indicated by government statistics. तो गवर्नमेंट ने जो स्टैटिस्टिक्स, जो आंकड़े दिए थे गवर्नमेंट ने, बल्कि उतना तो फॉरेस्ट लूज नहीं हो रहा, उससे 8 टाइम्स ज़्यादा, उससे 8 गुना ज़्यादा फॉरेस्ट लूज हो रहा है। तो गवर्नमेंट के आंकड़ों के हिसाब से भी नहीं हो रहा, उससे भी 8 गुना ज़्यादा फॉरेस्ट हम लूज कर रहे हैं।
A three-year study using satellites and aerial photography conducted by the United Nations warns that the environment has deteriorated so badly that it is critical in many of the 88 countries investigated. अब क्रिटिकल का मीनिंग क्या होता है? बहुत सीरियस कंडीशन। तो यहाँ ये बताया जा रहा है कि यूनाइटेड नेशंस ने तीन साल की लगातार स्टडी करी थी और अर्थ की सैटेलाइट से कुछ पिक्चर्स ली थी, सैटेलाइट व्यू पिक्चर्स ली थी, और उन्होंने ये वार्न किया था उन सैटेलाइट पिक्चर्स को देख के कि अर्थ की जो कंडीशन है बहुत डेटोरिएट हो रही है, यानी कि बहुत गिर रही है, बहुत ख़राब हो रही है। और कौन सी अर्थ की कंडीशन? जिसकी इन्वायरमेंटल कंडीशंस है और बहुत सीरियस हो गई है पिछले एटी, अ, 88 कंट्रीज़ में। तो पूरी एरियल व्यू लिया था और पूरा सैटेलाइट पिक्चर्स ली गई थी सैटेलाइट के थ्रू, और 88 कंट्रीज़ का सामने आया था कि इन 88 कंट्रीज़ में इन्वायरमेंटल कंडीशन बहुत क्रिटिकल है, यानी बहुत सीरियस है, हमें उस पर बहुत ज़्यादा फोकस करना है और इनको ध्यान देके इनकी कंडीशंस जल्द से जल्द सुधारनी है। There can be no doubt that the growth of world population is one of the strongest factors distorting the future of human society. अब डिस्टॉर्टिंग का मतलब क्या है? डिस्टॉर्टिंग का मीनिंग है डिफॉर्म करना या किसी को डिसफिगर करना। अब यहाँ पे एक बहुत इंपॉर्टेंट, अ, फैक्टर के बारे में मिस्टर नानी पालकीवाला अपने आर्टिकल में लिखते हैं कि ओवर पॉपुलेशन या इंक्रीजिंग पॉपुलेशन एक बहुत मेजर चीज़ है जिसकी वजह से क्या हो रहा है, ह्यूमन सोसाइटी का फ्यूचर ख़राब हो रहा है, यानी डिस्टॉर्ट हो रहा है, यानी कि बर्बाद हो रहा है। वो ये क्यों कह रहे हैं? क्योंकि ये एक बहुत स्ट्रॉन्ग फैक्टर है जिसकी वजह से रिसोर्सेज की खपत बढ़ रही है। जितने ज़्यादा लोग उतनी ज़्यादा रिसोर्सेज की कंजम्पशन और उतनी ज़्यादा पावर्टी भी बढ़ेगी। कैसे बढ़े-, बढ़ेगी, आइए पढ़ते हैं। It took mankind more than a million years to reach the first billion. ध्यान से सुनना सब लोग, ये इंपॉर्टेंट लाइंस है कुछ, कि यहाँ पे ये बोल रहे हैं कि मैनकाइंड यानी इंसानियत को वन बिलियन पे पहुंचने के लिए बहुत सारे मिलियन ईयर्स लग गए, बहुत सारे मिलियन ईयर्स लग गए कितना पहुंचने के लिए, वन बिलियन। उसके बाद बाय, uh, नहीं, that was the world population around the year 1800। तो ये जो वन बिलियन पॉपुलेशन थी ये 1800 में थी, ईयर 1800 में वन बिलियन लोग थे, और ये वन बिलियन पहुंचने के लिए भी बहुत सारे मिलियन ईयर्स लगे थे इंसानियत को यानी मैनकाइंड को। By the year 1900 a second billion was added. अब 100 साल बीत गए, 1900 ईयर आ गए और अब कितने हो गए, सेक टू बिलियन लोग हो गए। तो 100 साल लगे उनको एक और बिलियन ऐड होने में। उसके बाद and the twentieth century has added another 3.7 billion. और जब ट्वेंटियथ सेंचुरी आई तो वो कितने पहुंच गए? 3.7 बिलियन। तो आप सोचिए टोटल कितने हो गए अब? 5.7 बिलियन पॉपुलेशन हो गई। इतनी पॉपुलेशन हो गई थी ट्वेंटियथ सेंचुरी तक। यानी कि आप देखिए कि बहुत सारे साल एक बिलियन पहुंचने में लगे, फिर सौ साल लगे दो बिलियन होने पे, और फिर ट्वेंटियथ सेंचुरी में 1900 के बाद ट्वेंटियथ सेंचुरी जब आई तो डायरेक्ट 3.7 मिलियन ऐड हो गए, यानी टोटल उस टाइम पे 5.7 बिलियन पॉपुलेशन हो गई थी। तो आप सोचिए कि कितनी रैपिडली हमारी पॉपुलेशन इंक्रीज हुई है, कितना जल्दी जल्दी पॉपुलेशन में पॉपुलेशन का आंकड़ा जो है बढ़ता गया है। The present world population is estimated at 5.7 billion. Present world यानी 1994 में 5.7 बिलियन पॉपुलेशन थी। Every four days the world population increases by 1 million. पहले तो 100 साल लगे थे एक बिलियन, बहुत साल लगे थे एक बिलियन पहुंचने में, फिर दो बिलियन पहुंचने में 100 साल, और फिर 3.7 बिलियन पहुंचने में ट्वेंटी सेंचुरी हो गई थी एंड टोटल 5.7 बिलियन हो गया था। अब वो कह रहे हैं हर चार दिन में वन मिलियन लोग आते हैं, यानी कि वन मिलियन लोग पैदा हो रहे हैं इस दुनिया में हर चार दिन में। तो आप इमेजिन करिए कि किस फास्ट रेट पे पॉपुलेशन इंक्रीज हो रही है वर्ल्ड की। Fertility falls as income rise, education spreads and health improves. तो फर्टिलिटी फॉल्स यानी यहाँ पे बात हो रही है बच्चा पैदा करने की बात, यानी कि जितनी फर्टिलिटी लूज हो रही है, यानी फर्टिलिटी कम हो रही है, यानी लोग उतने कम बच्चे पैदा करेंगे जैसे जैसे उनकी इनकम राइज हो रही है, यानी उनके जैसे जैसे पैसा आ रहा है। एजुकेशन स्प्रेड यानी जैसे जैसे उनकी एजुकेशन बढ़ रही है और वो एजुकेटेड हो रहे हैं, एंड हेल्थ इंप्रूव, और जैसे जैसे उनकी हेल्थ कंडीशंस इंप्रूव हो रही हैं उनका फर्टिलिटी कम हो रहा है, यानी कि लोग ध्यान दे रहे हैं अपने इनकम पे, अपने एजुकेशन पे, अपनी हेल्थ पे, वो इतनी ज़्यादा फैमिली प्लानिंग पे ध्यान नहीं दे रहे हैं। Thus development is the best contraceptive, और उनका कहने का मतलब है कि डेवलपमेंट जो है, ओवरऑल डेवलपमेंट एक सोसाइटी का वो सबसे बेस्ट कॉन्ट्रासेप्टिव है। But development itself may not be possible if the present increase the number continues. लेकिन डेवलपमेंट तब तभी पॉसिबल होगा जब प्रेजेंट सिचुएशन में ये जो पॉपुलेशन नंबर है ये बढ़ना कम हो, जितनी पॉपुलेशन है उतनी ही रहे। The rich get richer and the poor beget children which condemns them to remain poor. Beget मतलब गिव लाइफ टू, यानी कि गिविंग बर्थ टू चिल्ड्रन। तो यहाँ वो कह रहे हैं कि जो रिच हैं वो रिचर होते जा रहे हैं, जो पैसे वाले लोग हैं वो पैसे वाले बनते जा रहे हैं, और जो पुअर हैं वो पुअर ही रहते जा रहे हैं, क्योंकि वो कंटिन्यूसली बच्चे पैदा कर रहे हैं, क्योंकि उनमें अवेयरनेस नहीं है, वो अलर्ट नहीं है कि फैमिली प्लानिंग कैसे करनी है और पॉपुलेशन इंक्रीज होना इस कंट्री का एक बहुत मेजर इशू बन चुका है। उन्हें लगता है हम जितने बच्चे पैदा करेंगे उतने ज़्यादा कमाने वाले लोग होंगे घर में, लेकिन जितने लोग होंगे उन्हें रिसोर्सेज भी तो चाहिए, उन्हें खाना भी तो खिलाना है। जब खाना खिलाने के लिए नहीं होगा तो वो कहाँ से जाएंगे और काम करेंगे, यानी कि पावर्टी और इंक्रीज हुई।
यानी पॉपुलेशन बढ़ी तो उसके साथ में पावर्टी बढ़ी और उसी के साथ में रिसोर्सेज की खपत भी बढ़ी। It is not suggested that human beings to be treated like cattle and compulsorily sterilized. Sterilize मतलब make free from bacteria और other, uh, microorganisms. तो ऐसा हम नहीं कर सकते कि ह्यूमन बींग्स को कैटल यानी भेड़ बकरियों की तरह ट्रीट करें और उन्हें स्टेरिलाइज किया जाए। But there is no alternative to voluntary family planning without introducing an element of coercion. Voluntary यानी done or given on one's free will, यानी कि फ्री विल यानी उनकी मर्जी से कोई चीज़ उन्हें करनी दी जाए, और कोअर्जन यानी फोर्स, ज़बरदस्ती करी जाए। तो वहाँ ये कहा जा रहा है कि अब कोई और दूसरा ऑल्टरनेटिव भी नहीं बचा है, ऐसा भी नहीं कर सकते कि वो लोग अपनी मर्जी से फैमिली प्लानिंग करना स्टार्ट कर दें। तो हमें क्या इंट्रोड्यूस करना पड़ेगा? कोअर्जन यानी फोर्सफुली उनको ये समझाना पड़ेगा, उन्हें अवेयर करना पड़ेगा कि आपको फैमिली प्लानिंग के कॉन्सेप्ट पे ध्यान देना पड़ेगा। The choice is really between control of population and perpetuation of poverty. Perpetuation यानी कीप गोइंग मल्टीप्लाइंग। तो अब चॉइस सिर्फ पॉपुलेशन के बीच नहीं रह गई, अब चॉइस ये हो गई कि या तो पॉपुलेशन बढ़ेगा और बढ़ती पॉपुलेशन के साथ बढ़ती हुई कंटिन्यूसली मल्टीप्लाई होती पावर्टी यानी गरीबी भी बढ़ेगी। तो ये बहुत सही टाइम आ गया है कि अब हमको लोगों, हमें लोगों को अवेयर करना है, अलर्ट करना पड़ेगा कि population control and family planning के कॉन्सेप्ट पे वो प्लीज़ ध्यान दें। The population of India is estimated to be 920 million today. Today यानी कि कब बात हो रही है वो 1994 की पॉपुलेशन कितनी थी? 920 मिलियन हो गई थी। More than the entire population of Africa and South America put together. अगर अफ्रीका और साउथ अमेरिका की पूरी पूरी पॉपुलेशन को आप जोड़ दो, ऐड कर दो, उससे भी ज़्यादा 920 मिलियन की पॉपुलेशन 1994 में इंडिया की थी। No one familiar with the conditions in India would doubt that the hope of the people would die in their hungry hutments unless population control is given topmost priority. Hutments यानी कि कलेक्शन ऑफ हट्स, छोटे छोटे झोपड़े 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 जो साथ में लाइन से बने रहते हैं उसे हम हटमेंट्स, हटमेंट्स कहते हैं। तो वो ये कह रहे हैं कि अगर हमने जल्द से जल्द ये पॉपुलेशन कंट्रोल की प्रॉब्लम और इसके बारे में अवेयरनेस लोगों में नहीं बढ़ाए तो लोग गरीब होते जाएंगे और अपने झोपड़ों में भूखे ही रह जाएंगे, क्योंकि जितने लोग होंगे उनको खिलाना भी पड़ेगा। जब खिलाने को नहीं होगा तो आप उनका डेवलपमेंट कैसे करोगे। तो यहाँ ये बात बोली जा रही है कि जल्द से जल्द उन्हें अवेयर करना पड़ेगा इस कॉन्सेप्ट के बारे में, अदरवाइज जो लोगों के ख्वाब हैं, जो लोगों के ड्रीम्स हैं, सपने हैं, जो इच्छाएं हैं, वो उनके छोटे झोपड़ों में ही अंदर भूख से तड़प तड़प के वो मर जाएंगे और ये सोचते ही रह जाएंगे कि हम अपने ड्रीम्स को पूरा कैसे करें।
For the first time in human history we see a transcending concern. Transcending concern यानी कि a concern that existed for a very long time and it passed down from one generation to another. तो अब ये बोल रहे हैं कि जो पॉपुलेशन का जो इशू है, ये जो एनवायरनमेंट का इशू है, ये एक ट्रांसेंडिंग कंसर्न है, यानी कि ये जनरेशन से पहले पता चल चुका था कि ये दिक्कतें हैं या ये दिक्कतें आने वाले टाइम में हमको फेस करनी पड़ेंगी, लेकिन किसी ने ध्यान नहीं दिया और ये एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन, दूसरी से तीसरी जनरेशन पे पास होती गई, लेकिन किसी में, किसी ने इसको, इस पर काम नहीं किया और इसको इम्प्रूव करने की कोशिश नहीं की सबने मिलके। The survival not just for the people but for the planet. अब जो सर्वाइवल है यानी जिंदा रहना अब लोगों का लिए ज़रूरी नहीं बल्कि इस पूरे प्लानट अर्थ का जिंदा रहना बहुत ज़रूरी हो चुका है। We have to begin to the holistic view of the very basis of our existence. तो अब हमें होलिस्टिक व्यू देखना पड़ेगा हमारे एग्जिस्टेंस के लिए, यानी हमारे लंबे समय तक इस अच्छी धरती पे रहने के लिए। होलिस्टिक व्यू यानी कि इस पूरी अर्थ को चारों तरफ से देखना, यानी हर एस्पेक्ट से देखना, ओवरऑल समझना कि अर्थ की क्या ज़रूरत है। अगर अर्थ की ज़रूरत पूरी होगी, अर्थ अच्छी रहेगी, तो यानी कि हम भी अच्छे रहेंगे, क्योंकि हम एक बड़ी सी अर्थ का छोटे-छोटे हम सब पार्ट्स हैं। The environmental problem does not necessarily signal our demise, it is our passport for the future. Demise यानी कि डेथ। तो वो ये बोल रहे हैं कि जो एनवायरमेंटल प्रॉब्लम्स जो हम देख रहे हैं, जो हम फेस कर रहे हैं, वो इससे नेसेसरीली ज़रूरी नहीं कि हमारा डिमाइस हो जाएगा, कि हमारी डेथ हो जाएगी, पर ये हमारे फ्यूचर के लिए पासपोर्ट है कि अगर इस वक्त अर्थ की हेल्थ और कंडीशन ख़राब है, that means future में ख़राब रहेगी और हमारा फ्यूचर डेफिनेटली अच्छा नहीं रहेगा। मरेंगे नहीं लेकिन हम बुरी तरीके से सर्वाइव करेंगे आज। लेकिन अब देखो, ये 1994 में उन्होंने बोला था, लेकिन आज कोविड का टाइम आ गया। अब आप सोचिए कि लोग तो मर भी रहे हैं, इतनी बुरी बुरी बीमारियां आ गई हैं, डिजीजेज आ गए, अब तो कोरोना के जो वायरस हैं एयर में फैल चुके हैं, सांस लेना लोगों का मुश्किल हो चुका है। तो आप सोचिए कि अब तो इस एनवायरमेंटल प्रॉब्लम्स की वजह से हम लोग मर भी रहे हैं। The emerging new world vision has ushered in the era of responsibility. Ushered का मीनिंग क्या होता है? Ushered का मीनिंग है गाइड समवन समवेयर, किसी को एक दिशा में गाइड करना। और एरा यानी कि इस टाइम ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी, ये टाइम, ये एरा, ये समय आ गया है। तो वो कह रहे हैं कि जो इमर्जिंग नया वर्ल्ड है, ये जो अब नई दुनिया हमारे सामने आ रही है, वो क्या कर रहे हैं, वो हमें, वो, वो, वो अब उस दिशा में जा रही है कि अब वो रिस्पॉन्सिबल फील कर रहे हैं, यानी कि अब उन्हें इस रिस्पॉन्सिबिलिटी का एहसास हुआ है कि ये अर्थ को हमें बचाना है, इसकी हेल्थ को एल नहीं होने देना, यानी पुअर नहीं होने देना, और हमारी फ्यूचर जनरेशन्स के लिए ये अच्छे से बची रहे।
It is a holistic view and ecological view, seeing the world as an integrated whole rather than a dis, uh, dissociated collection of parts. तो इंटीग्रेटेड यानी कि यूनाइटेड, जुड़ी हुई, एक दूसरे से कोऑर्डिनेटेड, और डिसोसिएटेड यानी डिसकनेक्टेड, यानी एक दूसरे से कनेक्टेड नहीं है, सेपरेट है। तो वो ये कह रहे हैं कि जब अर्थ है, अब इसको हम पूरा इंटीग्रेटेड वे से यूज़ करेंगे, यानी कोई भी चीज़ हम अगर ले रहे हैं तो उसे रीयूज़ करें, रिसाइकल करें और रिड्यूस करें, यानी कि हर चीज़ को जो हम यूज़ करें उसे बार बार रीयूज़ करने की कोशिश करें। जैसे प्लास्टिक है, प्लास्टिक बॉटल्स हम हमारे पास है तो उसको हम रीयूज़ कैसे कर सकते हैं। बहुत टाइम तक हमने उसमें पानी पिया उसमें, फिर बाद में हमने जब वो ख़राब होने लगी तो उसके ऊपर का कैप हटा के उसमें सॉइल डाल दी और उसमें एक प्लांट उगा दिया। तो इस तरीके से हमने किसी चीज़ को रीयूज़ किया, क्योंकि प्लास्टिक बहुत ख़राब है हमारी इन्वायरमेंट के लिए। आप उसे फेंकोगे तो वो बहुत सालों तक क्या होगा, वहीं रहेगी, सॉइल में डिग्रेड नहीं होगी। It's a non degradable resource. तो वो ये कह रहे हैं कि हमें अब अर्थ को होलिस्टिक व्यू यानी ओवरऑल अर्थ की नीड्स को देखना है और इंटीग्रेटेड बन के रहना है, यानी मिलके ही, ना कि डिसोसिएटेड पार्ट्स में, यानी अलग अलग होके नहीं रहना है, सबको मिलके अर्थ के अच्छे के लिए सोचना है। Industry has a most crucial role to play in this new era of responsibility. अब ये नया एरा है रिस्पॉन्सिबिलिटी का, यानी जो नया टाइम आ गया रिस्पॉन्सिबिलिटी का, उसमें इंडस्ट्री का सबसे क्रूशियल यानी सबसे सीरियस, सबसे इंपॉर्टेंट रोल है। क्यों है? क्योंकि इंडस्ट्रीज ही हैं which are the major consumers of all the raw materials and consume all the four biological components of the earth excessively. क्योंकि ये इंडस्ट्रीज ही है जो क्या कर रही हैं, बुरी तरीके से ओवर यूज़ कर रही है हमारे फिशरीज को, क्रॉपलैंड्स को, ग्रासलैंड्स को, फॉरेस्ट को, और एक्सेसिवली यानी कि कंटिन्यूसली यूज़ कर रही है, तो उन्हें ज़्यादा ध्यान देना है हर चीज़ पे। What a transformation would be affected if more businessman shared the view of the chairman of DuPont, Mister Edgar S Woolard. अब ड्यूपॉन्ट एक बहुत बड़ी कंपनी है जिनके चेयरमैन कौन है, मिस्टर एडगर एस वुलार्ड, जिनकी पिक्चर आप मेरे लेफ्ट हैंड साइड पे देख सकते हैं। वो कह रहे हैं कि सारे बिजनेसेस, बिजनेसमैन को इनकी बिजनेसमैन को इन्हीं की तरह सोचना चाहिए, इनके जैसे ही ख्याल, इनके जैसे ही ख्वाब रखने चाहिए और इनके जैसे ही व्यूज़ रखने चाहिए। अब क्या है इनका व्यू, आइए देखते हैं। Five years ago he declared himself to be the company's chief environmental officer. He said our constitu-, continued existence as a leading manufacturer requires that we excel in environmental performance. अब कंपनी का कौन होता है? सीईओ होता है, यानी कि चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर। लेकिन इन्होंने मिस्टर एडगर एस वुलार्ड ने कहा कि मैं सीईओ हूँ, यानी चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर नहीं हूँ, मैं चीफ इन्वायरमेंटल ऑफिसर हूँ। आप मुझे एग्जीक्यूटिव ऑफिसर मत बोलो, मुझे इन्वायरमेंटल ऑफिसर बोलो। ये वो सीईओ थे जिन्होंने कंपनी तो पे तो ध्यान दिया ही दिया, लेकिन उसके साथ रिलेटेड अपने एनवायरनमेंट पे भी बहुत ध्यान दिया।
तो वो ये बोलते हैं कि आर कंटिन्यूड एग्जिस्टेंस, अगर हमें कंटिन्यू एग्जिस्ट करना है, लंबे समय तक इस धरती पे रहना है एज अ लीडिंग मैन्युफैक्चरर, और किस तरीके से ना एक लीडिंग, एक सबसे बड़ी मैन्युफैक्चरिंग कंपनी के तौर पे जीना है, उसके लिए क्या रिक्वायर है, उसके लिए किस चीज़ की ज़रूरत है। It requires that we excel in environmental performance. तो हमारी इन्वायरमेंट को लेके हमारी क्या रोल्स हैं, क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं, अगर हम उसमें एक्सेल कर जाएंगे यानी उसमें एक्सेलेंटली परफॉर्म कर देंगे तो हम लंबे समय तक इस धरती पे रहेंगे और एक लीडिंग, एक सबसे बड़ी मैन्युफैक्चरिंग कंपनी के तौर पर रहेंगे। तो यहाँ पे मिस्टर नानी पालकीवाला कहते हैं कि इन्हीं की तरह सारे दूसरे बिजनेसमैन को भी सोचना चाहिए, तब जाके मिलके एक इंडस्ट्रीज जो है काम कर पाएंगी एनवायरमेंटल प्रॉब्लम्स पे। Of all the statements made by Margaret Thatcher during the years of her prime ministership, none has passed so decisively into the current coin of English usage as her felicitous words. अब ये जो मेरे लेफ्ट हैंड साइड पे ही है मार्गरेट थैचर है, कि यूनाइटेड किंगडम्स की पहले क्या रह चुकी हैं, प्राइम मिनिस्टर रह चुकी हैं। तो यहाँ ये बता रहे हैं मिस्टर नानी पालकीवाला ने कि इन्होंने एज अ प्राइम मिनिस्टर बहुत सारे स्पीचेस दिए इंग्लिश में, बहुत सारे वर्ड्स बोले, और फेलिटिशियस यानी फेलिटिशियस यानी वेल चोजन, काफ़ी अच्छे वर्ड्स इंग्लिश के चुन के इन्होंने अपनी स्पीचेस दी हैं लोगों को। और डिसाइसिवली का मतलब क्या होता है, क्लियर एंड डिस्टिंक्टिव, डेफिनेटिव। तो इन्होंने बहुत क्लियर अच्छे अच्छे इंग्लिश के शब्द चूज करके कई सारे इन्होंने लेक्चर्स और स्पीचेस दिए हैं जब ये प्राइम मिनिस्टर रही थी। लेकिन उतनी इतनी सारी स्पीचेस में से, में से इनके सबसे बेस्ट वर्ड्स क्या थे, कुछ इन्होंने जो शब्द बोले थे वो क्या थे, वो ये थे, no generation has a free hold on this earth. Free hold यानी कि परमानेंट टेन्योर, कोई भी परमानेंटली इस अर्थ पे नहीं रहने वाला। All we have is a life tenancy. Tenancy यानी पोजेशन ऑफ द लैंड। हमें हमारे पास सिर्फ किराए का एक समझो लैंड मिला है जिस पे हम इस अपनी लाइफ स्पेंड करने वाले और रहने वाले। कोई भी ज़िंदगी भर किसी का इस पे फ्री होल्ड नहीं है, यानी कि कोई ज़िंदगी भर इस धरती पे नहीं रहने वाला। With a full repairing lease. तो मिस ये मिस थैचर जो है, मार्गरेट थैचर, ये कहती हैं कि कोई भी इस धरती पे लंबे समय तक लिए नहीं रहने वाला, हमें एक लैंड मिला है यानी किराए का लैंड मिला है जिससे हमें रहना है और इसको रिपेयर करना है। रिपेयरिंग लीज यानी इसको रिपेयर करना है अपने जाने से पहले, और किसको देके जाना है, जो भी नेक्स्ट किराएदार, जो भी नेक्स्ट हमारी फ्यूचर जनरेशन यहाँ पे आके रहेंगी उनके लिए अच्छे से रह के जाना है। ऐसा नहीं कि हमने सब बर्बाद कर दिया और आने वाले लोगों के लिए सब बर्बाद बर्बाद चीज़ हमने रखी, ख़राब चीज़ रखी। तो ये हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी। तो ये मार्गरेट थैचर के कुछ वर्ड्स थे। In the other words of Mister Lester Brown, अब मिस्टर लेस्टर ब्राउन ने क्या वर्ड्स बोले हैं, क्या शब्द कहे हैं? उन्होंने कहा है कि we have not inherited this earth from our forefathers, we have borrowed it from our children. अब फोर फादर्स कौन होते हैं, यानी कि हमारे पास्ट जनरेशन, यानी कि हमारे पूर्वज, हमारे फादर, ग्रैंडफादर, वो हमारे फोर फादर्स होते हैं। तो वो ये कहते हैं, वो कह रहे हैं कि हमने इस धरती को हमारे फोर फादर्स से इनहेरिट नहीं करी है, यानी कि हमारे पूर्वजों से नहीं लिए। ऐसा मत सोचिए कि हमने हमारे बाप दादा से इस धरती को, इस लैंड को लिया है। ये सोचो कि हमने अपने बच्चों के लिए, यानी हमारे आने वाली जनरेशन के लिए, हमारी आने वाली पीढ़ी के लिए ये बोरो किए। क्योंकि जब हमें कोई चीज़ फ्री में मिल जाती है, हमारे पापा मम्मी दे देते, तो हम क्या कर लेते हैं, उसे कंटिन्यूसली यूज़ करते हैं और बिल्कुल नहीं सोचते कि उसमें बचत कैसी करी जाए या इसको अच्छे से रखना है। लेकिन अगर हमें ये चीज़ पता है कि ये चीज़ हमें यूज़ करनी है लेकिन हमें बाद में हमें बच्चों के लिए बचा के रखनी है, तो हम क्या करते हैं, उस चीज़ को बहुत अच्छे से यूज़ करते हैं और जितनी ज़रूरत होती है उतनी यूज़ करते हैं, वेस्ट नहीं करते हैं। तो यही चीज़ मिस्टर लेस्टर ब्राउन कह रहे हैं कि ये समझो कि जो धरती है हमने हमें फोर फादर्स से नहीं मिली है विरासत में, बल्कि हमें हमारे बच्चों को, हमारी फ्यूचर जनरेशन को देनी है। तो जब हम ऐसा सोचेंगे तो हम इस धरती को में से जितनी इसके रिसोर्सेज हैं, जितने यूज़फुल चीज़ें हैं, उतना ही यूज़ करेंगे जितना हमें नीड होगी और उस धरती को अच्छा बना के रखेंगे। तो ये कहते हैं mister Lester Brown. So children, with this we come to an end of this chapter. और इस चैप्टर में हमें पता चला कि क्या हमारे रोल्स हैं, क्या हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ है अर्थ को लेके, और अब भी देर नहीं हुई है, अब भी मतलब it's never to late, अभी भी हम हमारी अर्थ के लिए सब कुछ कर सकते हैं, चाहे कुछ भी, चाहे कोविड चल रहा है या कुछ भी हमारी हेल्थ इन्वायरमेंटल प्रॉब्लम्स चल रही है, it's never to late. अब भी हम अपने कई इनिशिएटिव्स कर सकते हैं ताकि हम इस धरती को बचा सकें। और बच्चों टेंशन लेने की कोई बात नहीं है, क्योंकि ये सारे चैप्टर्स के वीडियोस आपको इजीली मिलेंगे और आगे हम इस चैप्टर की समरी भी प्रोवाइड करेंगे, आपको कॉम्प्रिहेंशन क्वेश्चन भी प्रोवाइड करेंगे। कहाँ पे? बिल्कुल यहीं पे Magnet Brains के इन वीडियोस में, क्योंकि Magnet Brains आपके घर क्वालिटी एजुकेशन प्रोवाइड कर रहा है बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट, एकदम मुफ्त मुफ्त मुफ्त। तो टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। तब तक के लिए बाय बाय एंड।